नमस्कार आदाप सश्रीकाल मेरा नाम योगे सर आप देख रहे हैं जी के मोटिवेशनल 166 आज जो मैं कहानी आपके ले लाए हो बहुती दिल्चस्प और मोटिवेट कर देने वाली है बस आपको सुरू से लेकर आखिर तक देखना है और गौड से सुनना है पुराने समय की बात है एक लड़का था वो सेड़ जी किया नौकरी क्या करता था बर्सों से नौकरी कर रहा था बस उसकी एक तरह की दिन्चरिया बन चुकी थी बिल्कुल एक जैसे सुबह नौकरी पर जाता साम कुआता खाना खाता सो जाता फिर सुबह जाता फिर साम कुआता सेम उसकी दिनचरिया बन चुकी थी जीवन उसका नीरस हो गया था और उसके मन के अंदर कहीं न कहीं इसी बात को लेकर एक बेचैनी मजगी और बेचेनी इतनी ज़ादा होने लगी कि समझ नहीं पा रहा था कि आखिर कार वो करे तो क्या करे जीवन में कोई प्रोग्रेस थी नहीं सेम लाइफ चलती जा रही थी अब एक दिन वो अपने काम से लौट कर वापिस जब आया घर में खाना बनाया, उसने चार च्पातिया बनाई साथ में सब्जी भी थी अब च्पातिया बना कर रहको किसी काम में व्यास हो गया उधर से जब लौट कर आया तो आकर देखता है कि चार की infra तब तीन ही च्पाती मिलती है उसके चोचा हो सकता है कि साइध में भूल का हूँ, गिंती करना या ऐसा भी हो सकता है कि कोई चुहां इसको लेकर कि चला गया हूँ उसने जादा गौड नहीं की, जो भी बची थी खाया और खाकर सो गया अगले दिन फिर वही, अगले दिन उसने फिर चार चपाती बनाई, वो फिर किसी काम में लग गया है, उसके बाद आकर देखता है तो उसको सिर्फ तीन ही चपाती मिलती है उसके मन में पका आई गया कि कहीं न कहीं कोई चुहा है गिंती में गलती दो बार नहीं हो सकती कोई चुहा है जो उसको ले करके जा रहा है उसने सोचा यार चलो जाने दो मैं तो वैसी परिसान चलना हूँ उसको मिलगी चलो वही सही मेरे पास जो बची मैं उसका खाके सो जाऊंगा अब तीसरे दिन भी उसने चार चपातिया बना कर रखी मगर आज उसका ध्यान सिर्फ चपातियों के ओपर तक कुछ भी हो जाए उसने सोच लिया था कि आज मैं चुहें को तो छोड़ने माला हूँ नहीं अब जैसी चुहां आया आने के बाद उसने चपाती पकड़ी थी पीछे से उस लड़के ने चुहें को पकड़ लिया चुहें ने कहा भाई मुझे ले जाने दे बहुत तेज भूग लग रही है चार रोटी हैं तेरी चार में से एक लेकर जा रहा हूँ तीन से तुग जारा कर ले उसने कहा भाई मैं जैसे तैसे करके चार रोटी बनाता हूँ तो डेले लेकर चले जा रहा है और मैं भोके रह जा रहा हूँ और वैसे यार मैं बहुत परिशान हूं मुझे परिशान मत कर मेरी जो चपाती है भाई मुझे वापिश कर दे चुहे ने कहा यार तुम माने गा नी उसने कहा अच्छे ये बता मुझे कि तु इतना परिशान क्यों है उसने अपनी सारी बाते चुहें से बताई चुहे ने कहा भाई तेरी लाइफ की जितनी भी प्रॉब्लम्स है उनके जो जवाब है वो सिर्फ इस संसार में एक ही व्यक्ति दे सकता है उसने कहा वो कौन है कब वे है गौतम बुद्ध तुम उनके पास जाओ और जो भी तुम्हारे सवाल है उनसे कहना तुम्हे तुम्हारे सारे सवालों के जवाब वह ही दे सकते हैं अब सुभे हुई लड़का सीदे सेड़ जी के पास पहुंचा लड़के ने का सेड़ जी मुझे कुछ दिनों के चुट्टी चाहिए सेड़ जी ने पुछा भी क्या होगा सब कुछ ठेक ठाक है नStud हाँ सब कुछ ठेक ठाक है बस कहीं गुमने जाना है हफते बर के चुट्टी ले ली शेड़ जी से और सीधे निकल गया चलते चलते सुबह से साम हो गई साम से हो गई रात अभी गौतम बुद्ध का जो कहीं आस्रम था बहुत ही दूर था मतलब उसकी समय में नहीं आ था कि कहा है कुछ अता पता नहीं चल रहा था जब रात हो गई गंगोर अंधेरा तो सामने दूर एक हवेली दिखाए दी उसने सोचा या रात को यहां रुकता हूँ सुबह के समय फिर स्टार्ट करूँ हवेली में पहुँच जाता है तो महा एक व्रद महिला मिलती है उसको खाना दिया पानी दिया बाचीत हुई तो महिला ने कहा बेटा कहा जा रहे हो उसने कहा माता जी मैं जा रहा हूँ गौतम बुद्ध के पास मेरे मन के अंदर कुछ सवाल है वही उनसे में पूछने जा रहा हूँ उस महिला ने कहा बेटा एक काम गरना मेरा भी एक सवाल है उनसे अगर हो सके जवाब देते हैं तो उनसे जरूर पूछ लेना उसने कहा बताओ माता जी क्या सवाल है कि मेरी एक लड़की है 20 साल की हो चुकी और बच्पन से अभी तक वो एक भी सब्द नहीं बोली है उनसे बस ये पूछ लेना कि ये जो मेरी लड़की है कब बोलेगी कि ठीक है माता जी मैं तो जाए रहा हूँ एक सवाल और सही उनसे पूछ लूँगा उदर से वाक्षी में मैं आकर बताता हूँ आपको उनसे गए ठीक है सुबह होई वो अपना चल पड़ा अब चलते चलते पहाड आ गए अब जैसे ही उसने कदम बढ़ाया तो सामने उसके एक जादुगर बैठा था जो तपस्या कर रहा था उस जादुगर ने उसको रोग लिया भाई इधर रुको कहा जा रहे हो उस लड़के ने कहा माराज मैं जा रहा हूँ गौतम बुद के आस्रम और मेरे मन के अंदर कुछ सवाल है उन्ही सवालों के जवाब में उनसे लेने जा रहा हूँ तो जादुगर ने का भाई जब तुम जा रहे हो तो एक काम करना मेरे भी एक सवाल है उसके भी जवाब लेते आना उसने बता यह क्या है हजारों सालों से मैं यहां बैटकर स्वर्ग जाने के लिए तपस्या कर रहा हूँ आखिर कार में स्वर्ग कब जाऊंगा लड़के ने कहा ठीक है मैं जाओंगा तो सवाल के जवाब लोटते से मैं आपको दे कर जाओंगा अब जैसे ही लड़का आगे बढ़ने को था उसने सोचा या रही तो सामने पहाड है अब क्या किया जाए जादूगर ने कहा कि पहाडों की तुम चिंता मत करो मैं कुछी चणों में तुम्हें पहाडों से पहार पहुचा दूगा अब जादूगर के पास एक चड़ी ती उसने गुमाई लड़का सीधे पाड़ों के पार एक मैदानी इलाके में पहुच गिया अब थोड़ा ही आगे बढ़ा था कि सामने एक बहुत बड़ी नदी आ गई समस्या जसकी तस हो गई पहले पहाड पे अब नदी मैं सोचा यार अब कैसे करूँ अब उसने जैसे इदर दर नजर दोड़ाई तो उसको एक बहुत बड़ा कच्वा नजर आया उसने कच्वे कि भाई मुझे नदी के पार करा दो मुझे ऐसे ऐसे करके गौतम बुद्ध के आस्रम में जाना है कच्वे ने कहा ठीक है भाई मैं नदी तो तुझे पार करा दूगा मगर तुझे मेरा एक काम करना है उसने बोला क्या कि जब तुम उनसे मिलोगे तो सिर्फ एक सवाल जवाब मिल जाएगा अब लड़का जैसे तैसे करके गौतम बुद्ध के आश्रम पहुचा परवचन चल रहे थे तो गौतम बुद्ध जी ने कहा कि जिसके जो सवाले पूछ सकता है मगर एक सक्सिर्फ तीन ही सवाल पूछेगा अब लड़का काफी परिशान हो गया क्यों रास्ते में उससे पूछे गए थे और उसके जो मन के अंदर सवाल थे वो रहे अलग अब वो डिसाइड नहीं कर पा रहा था कि आखिर कर कौंचे सवालों के मैं जवाब पूछे अगर मैं अपने पूछता हूं तो उन तीनों के रह जाते हैं और मैं एक दो करके पूछता पार कराये थे उसकी मदद की थी उसका सवाल फिर उसके बाद वो कच्वब भी दिमाग माया उसमें भी इताला पार कराया था उसके सोचा आखिरकार इन तीनों मेंसे किसके सवाल का मैं जवाब लोईं से और किसका छोड़ों जब समझ में नहीं आया तो सोचा यार एक काम करता हूँ इन तीनों के ही सवालों के जवाब ले लेता हूँ मेरे तो जैसा चल रहा था चली रहा था थोड़ा और कोशिश करूँगा तो और अच्छे से जी पाऊँगा तो जब उसका नंबर आया तो उसने बुझजी से पूछा कि मेरे तीन सवाल है और तीनों के जवाब मुझे चाहिए तो बुझजी ने कहा कि पहले सवाल का जो आंसर है उस माता से कहना कि जिस दिन इस लड़की की साधी हो जाएगी वो लड़की उसी दिन बोलने लगी और दूसरे सवाल का जो आंसर है उस जादुगर से कहना वो जो चड़ी है जिस दिन त्याक कर देगा उस चड़ी का उसी दिन वो स्वरगलोग चला जाएगा और तीसरा सवाल जो उस कच्वे ने पूछा था उससे कहना यह जो कवश तुने पहना है जिस दिन तु इस कवश को छोड़ देगा उसी दिन ड्रैगन बन जाएगा अब वाप्सी में आते समय सबसे पहले कच्वा पड़ा कच्वे ने का हाँ भई मेरे सवाल का जवाब कि बुद्ध जी ने ये कहा है जिस दिन तुम अपने इस कवर को छोड़ दोगे इस खोल को छोड़ दोगे उसी दिन तुम ड्रैगन बन जाओगे उसने जैसी उस खोल को छोड़ा तो उसमें से हीरे मुती निकले बहुत सारे इसने का यार मैं इसका क्या करूँगा तुम रख ले भई उस लड़की को दे दिये अब दूसरा जैसे उदर से आया तो वो जादू कर मिला ने का हाँ भी मेरे सवाल का जवाब क्या लेकर आया है कि बुद्जी ने ये बोला है कि जिस दिन तुमने ये छड़ी छोड़ दी उस दिन तुम स्वर्ग लोग चले गाओगे उसने का तो यार देरी किस बात की छड़ी तुई रख ले मैं इसका क्या करूँगा छड़ी देते ही वो स्वर्ग लोग जा पहुँचा अब आखिर में उस माता का सवाल उसके पास पहुचा उसका बेटा मेरे सवाल का जवाब लाए हो कि हाँ माता जी बुद्जी ने ये बोला है कि जीजदिन इस लड़की की साधी हो जाएगी उसी दिन से बोलना सुरू कर देगी तो बिटा देर किस बात की है तुमसे अच्छा लड़का कहा मिलेगा इसको उसकी माता ने उन दोनों की साधी करा दी उसके बाद जब पहली बार वो लड़की बोली तो उसने कहा कि आप तो वही हो जो उस दिन हमारे यहां रात को आए थे ये सुनकर वो लड़का और उसकी माता बहुत खुश्ची आखिरकार सब कुछ ठीक था खोचुका था उसकी लाइप में उसके सारे सवालों के जवाब भी उसे मिल चुके थे पैसा आचुका था ताकत आचुके ग्रेश्टी उसकी बस चुकी थी तो कहने का मतलब यही है कि जिन्दगी में हमें त्यार करने होते हैं बिना त्यार के हमें कुछ नहीं मिलता इस कहानी का यहीं सारता कि हमेशा लेना यहीं देना सीखो और थोड़ा सा त्यार करना भी सेको पेसंस रखो धहरी रखो धीरे धीरे सब कुछ मिल जाएगा वक्त पे सब कुछ छोड़ दो वक्त कभी नहीं रुकता एक जैसा सीवन कभी नहीं रहता तो वीडियो आपको प्रसंद आए तो प्रेश चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूले मिलते हैं एक नियो वीडियो में इसी तरह से कोई एक कहने के साथ तब तक के लिए नमस्कार